कभी अमरीका में जो है किसी नौजवान को किसी इनुवस्टी में मार दिया गया है भारतिय नौजवान को कभी अस्ट्रेलिया में मार दिया गया है कभी यूरोप के किसी कोने में मार दिया गया है और इन सब के बीच दावा क्या किया जाता है बिस गुरू का बिस गुरू न आठ लाख लोगों ने जो है इंडियन पासपोर्ट छोड़ दिया है कहते हैं कि जो है बिश में डंका बज रहा है सारे आठ लाख लोगों ने जो है इंडियन पासपोर्ट छोड़ रहा है अच्छी बात है विकास दर बढ़ रहा है बहुत अच्छी बात है लेकिन अगर बे एकॉनमी हो गई सांदार शुंदर पांच टिलन की एकॉनमी हो गई तो यह 80 करोड लोग कौन है जो 5 किलो अनाज लेने के लिए खड़े हैं तो पैसा अगर पैदा हो रहा है एकॉनमी में तो जा किसके पास रहा है यह बेरोजगारी क्यों बढ़ रही है किसानों की आमदनी क क्यों नहीं मिल रहा है और आप सब पतरकार साथी एक बात याद दिला दू लाडली का कितना परचार किये थे लाडला ने लाडली कहां है लाडली में पैसा मिलना बंद हो गया है मस्पी पर जो वादे किये गए थे वह वादा तो छोड़ दीजिए गुजरात के मुख मंत तो मस्पी क्यों नहीं लागू कर दे रहे हैं उसको कानूनी दर्जा क्यों नहीं दे दे रहे हैं इसलिए जो है किसान अंदोलन कर रहे हैं साथियों सबसे पहले तो आप सब इस प्रेसवारता के लिए आए हैं इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद जैसा कि आपको विनीत जी ने बताया आज हम लोग एक बहुत ही गंभीर और संबेदन सील विसापर यह प्रेसवारता कर रहे हैं आप में से बहुत सारे साथियों को यह जानकारी मिली होगी कि रूश में बीस नौजवानों को भारतिय नौजवानों को बंधक बना करके रखा गया है बंधक क्यों बना करके रखा गया है क्योंकि हमारे देश में युवाओं के लिए मिर्त काल चल रहा है देश में तो नौजवानों के लिए मिर्थकाल चली रहा था जिन नौजवानों को रोजगार नहीं मिल रहा है अब विदेशों में भी भारतिय नौजवानों के लिए मिर्थकाल शुरू हो गया है रोजगार के बरे-बरे दाबे किये गए सरकार ने कहा कि हम हर साल दो करोड नौकरी देंगे अगर हर साल देश में दो करोड नौकरी दी जाती तो साइध ये इस्थिती पैदा नहीं होती आप जानते हैं कि रूस के पास पर्मानेंट आर्मी नहीं है ठेके पर आर्मी है हमारे देश में भी ठेके पर अगनी पत्योजना लाई गई है ठेके पर जवानों को बहाल किया जाएगा और वहाँ पर जबर्दस्ती भारतिय नौजवानों को एक तरीके से बंधग बना करके रखा गया है उसमें से सिविलियन वर्क में गुजरात का एक नौजवान नोट किजिएगा गुजरात मॉडल गुजरात का एक नौजवान उसकी दुखत मौत हो गई है और इस संबेदन सील विशय पर चारो तरफ चुप्पी है होता है ना कि मोबाइल में एक वाइवरेशन मोड होता है और एक साइलेंट मोड होता है तो जब परचार की बात आती है फोटो आपका बात आता है तो परचार मंतरी सक्रिय हो जाते हैं Vibration mode own हो जाता है और देष से जुरा हुआ कोई भी सै हो नौजवान से जुरा हुआ कोई भी सै हो तो silent mode पे चले जाते हैं यह कितनी गंभीर भी सै है कि देष में अगर देष के नौजवान अपने देष के लिए सहादत दे रहे हैं जान दे रहे हैं तो यह बात समझ में आती है कि यह देश भक्ती है राश्ट के लिए जो है आप अपनी जान दे रहे हैं दूसरे देश की लड़ाई में दूसरे देश के वार में भारतिय नौजवानों को क्यों जाना पर रहा है इसका एक सिधा संबंद ये है कि हमारे देश में जो नौजव जानों के भविस्थ के साथ खिलवार किया जा रहा है जिस तरह से बेरोजगारी का दन्स उनको जहलना पर रहा है और आप सब जानते हैं कि पिछले 10 साल में बेरोजगारी दर लगभग दोगुनी हो गई है 45 साल में देश के इतिहास में इतनी बेरोजगारी कभी नहीं थी लाखों पद केंद्रिया विभागों में खाली हैं और सरकारी जो छेतर हैं राज सरकार के अधीन जो आते हैं उसकी तो हालत आप सब देखी रहें कि क्या हो रहा है जब हमारी भारत जोरो न्याय यात्रा उत्तर प्रदेश से गुजर रही थी तो इलहा विश्विद्याला का एक नौजवान आया और कहा भहिया जितना इस देश में लव लेटर लीक नहीं होता है उससे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में क्वेश्चन पेपर लीक हो जाता है मतलब नौजवानों की स्थिती ये है कि एक तरफ या तो भरती नहीं की जाती है भरती की परकिडिया शुरू होती है तो प्रसंपत्र लीक हो जाता है और पूरी की पूरी परकिडिया जो है वो न्यालय के अधिन चली जाती है और आप भरती की परकिडिया और उसमें होने से एक आकरा साजा करना चाहता हूँ अभी से कुछ महीने पहले ही एक घंटे से कम समय में एक नौजवान आत्महत्या कर रहे थे देश में अभी का आकरा ये है कि एक घंटे से कम समय में दो नौजवान आत्महत्या कर रहे हैं मतलब देश में रोजगार नहीं मिलेगा तो दे उद्देश में आत्म हत्या करने की स्थिती है और रोजगार पाने के उद्देश से वार जोन में जा करके युद्धि आखरी पिस्ट पे होगा कि एक एक न्यूज और चली थी कि इसराइल में लेवर नहीं मिल रहा है इसराइल को इसी लिए बहुत सारे माफिया देश में शक्रिया हो गए हैं अलग-अलग राजियों में और जो हमारे देश के नौजवान हैं उनको एक तरीके से उनकी मजबू पूरी का फाइदा उठा करके और एक कहावत आप लोगों ने सुना होगा मरता क्या ना करता अब बहला फुसला करके सपने दिखा करके कि विदेश में आपको नौकरी मिल रही है देश के नौजवानों के साथ उनके भबिस्ट के साथ खिलवार किया जा रहा है और इसी कर करके अपने बच्चों को पढ़ने के लिए बाहर भेजते हैं और आए दिन यह ख़वर सुनने को मिलती है फिर से ख़वार के किसी आखरी कोने में कि कभी अमरीका में जो है किसी नौजवान को किसी इनौश्टी में मार दिया गया है भारतिया नौजवान को कभी अस्ट्र गुरू हैं और आप इस देश के नौजवानों के भविस में जहर घोल रहें और जिस तरह से देश में और बिदेश में भारतिय नौजवानों की जान ली जा रही है यह अपने आप में बहुत दुखत, चिंता जनक और संबेंदर वसील बात है इसी लिए हमारा यह कहना है कि बिदेश में तो नौजवानों के लिए मिर्त काल चली रहा था, अब बिदेश में भी भारतिया नौजवानों के लिए मिर्त काल चल रहा है, इसी विशा पे आप सब से बातचीत के लिए हम साथ ही यहां उपस्तित हुए हैं, आप सब लोगों ने धैर पुरवक अपनी बात सुनी बहुत-बहुत धन्यवाद और इस संबंद में जो भी आपके प्रशन होंगे उसका हम यथा संभव उत्तर देने का प्रियास करेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद आपसे अनुरोद है कि इसी शूपे जो भी प्रशन है पूचिए बहुत जोलन मुद्दा है आपके प्रशन का देखिए इसको हम लोग इसके दो पहलू है पहला तो कोई अपना घरबार छोड़ करके कहीं और काम करने के लिए क्यों जाता है जब आपको अपने घरबार में रोजगार नहीं मिलता है जिसे मैं बिहार से हूँ सर हम लोगों को पढ़ने के लिए इलाज कराने के लिए हनीमून मनाने के लिए काम करने के लिए हर चीज के लिए बाहर जाना पड़ता है क्यों क्योंकि हमारे राज्य में अवसर नहीं है यह सच बात है बरना अपना घरवार छोर करके क्यों आएगा कोई पंजाब का कोई विक्ति तो बिहार में जा करके धान काट नहीं रहा है बिहार का ही लोग जा करके काट रहा है तो पहला मसला यह है कि अपने देश में इस देश के नौजवानों के लिए रोजगार नहीं है ये सबसे प्रमुख बात है दूसरा फिर मरता क्या ना करता जो काम मिल जाए सर यहीं हमारी इन्वस्टी के पीछे जो है बहुत सारी एंबेसी है लोग जो है रात को दो बजे से लाइन लगाते हैं बीजा लगवाने के लिए दो बजे से सारे आठ लाख लोगों ने जो है इंडियन पासपोर्ट छोड़ दिया है कहते हैं कि जो है बिश में डंका बज रहा है सारे आठ लाख लोगों ने जो है इंडियन पासपोर्ट छोड़ दिया है फिर जहां जो काम मिल जाए और ठेके पे बाहर में आर्मी में भरती की जाती है हमारे देश में नहीं की जाती थी अब की जाएगी अभी इसकी शुरुवात हो गई है तो की ही जाती है इसराइल का मामला अलग है इसराइल में आर्मी में नहीं दूसरे काम के लिए डिफेंस से रिलेटेड नहीं बलकि और दूसरे सिविलियन काम के लिए भारतिय नौजवानों को अलग-अलग कमपनिया जो है देश के अलग-अलग शहरों में शक्रिया है किसी ना किसी कोने में तुरंत आईए मिंटों में भीजा पाईए कि विग्यापन के साथ दुकान खुले हुए है और भारतिय नौ होता है वो फस जाते हैं तो उसकी कोई जिम्मेवारी नहीं है उसकी कोई एकाउंटिबिलिटी नहीं है अब इस बात का जवाव एक्चली हमारे सीनियर जैसंकर जी देते विदेश मंत्री वो है कि किस विजा पे ये लोग गये हैं सरकार का इस पे क्या स्टेट्मेंट है हम तो हम तो जो है इस देश का जिम्मेदार विपक्ष होने के नाते सरकार से यही सवाल कर रहे हैं कि भारत का कोई भी नागरिक द मुझे याद है आप लोगों को भी याद होगा उत्रा खंड में तराश्दी हुई थी और जो है मोदी जी के लिए बड़ा बड़ा परचार हुआ था हर अखवार के प्रिष्ट पे छपा था कि खुद से हेलिकॉप्टर चला करके गये हैं नहीं खुद से नहीं गये थे मत आपका यगून कहा है हम देखना चाहते हैं हम चाहते हैं कि देश के बाहर जो भारतिय नौजवानों के साथ देश के अंदर जो परिस्थिती है जिसके चलते उनको विदेश जाना पर रहा है तो उनके साथ अगर कुछ बुरा हो रहा है तो सरकार इसकी जिम्मेबारी ले ये तो सरकार बताए कि कैसे गये हैं, किस माध्यम से गये हैं, स्टूडेंट वीजा पे गये हैं, कि वर्क वीजा पे गये हैं, कि टूरिस्ट वीजा पे गये हैं, वीजा का कटेग्री का है, H1N1 कौन सा वीजा ले करके गये हैं, ये तो सरकार बताएगी, हम कैसे बता सकते हैं हम तो विदेश मंत्री हैं नहीं सरकार की तरफ से कल आंखड़ा भी है सामने आया कि GDP ग्रोध जो है वो 8.4 पीज़ दी हो गई है क्या कहें गया सारहे 700 लोग जो है वो धन्ना सेट हो गया है और वो खर्वों में उनकी कमाई हो गई है और किसान ने आत्महत्या कर लिया है सारहे 12,000 इसको कैसे देखते हैं GDP ग्रोध हो रहा है अच्छी बात है विकास दर बढ़ रहा है बहुत अच्छी बात है लेकिन अगर बेरोजगारी दर बढ़ रहा है तो चिंता की बात है मेहंगाई बढ़ रही है तो चिंता की बात है नोजबानों की आत्मत्यादर बढ़ रही है तो चिंता की बात है महलाओं के उपर होने वाले अपराद अगर बढ़ रहे है तो चिंता की बात है जो अच्छी चीज है और चीज भी बढ़ गया बहुत बढ़या बात है मत हम बार बार यही सवाल पूछछते है न कि 5 जो आकार कि यान काला ज लेने के घुरे है तो दन कहां जा रहा है किस के पास जा रहा है आंकरा उठागर के देखिए GDP तो बढ़ रहा है लेकिन हमारा जेनरेशन जो है इतिहास में सबसे गड़ीब जेनरेशन है कोई assets नहीं खरीद पा रहा है अगर कोई assets खरीद रहा है तो EMI पर खरीद रहा है तो यह GDP GDP ग्रोथ किसका है वो देखने की बात है ना और इसमें कोई यह कोई अंतर विरोधी बात तो है नहीं यह तो और अच्छी बात है तब तो सरकार अब यह बहाना नहीं लगाएगी कि हमारे पास पैसा नहीं है तब तो हम कह सकते हैं ना कि GDP ग्रोथ अगर सारे 7% हो गया है तो वो जो मांग है इस देश के विद्यार्तियों का कि सिक्षा पर जो खर्चा हो बजट का दस्वा हिस्सा हो तो दस्वा हिस्सा बजट का आप एजुकेशन पर खर्च करने लगी है लेकिन आपको मालूम है किस बार के बजट में जो है एजुकेशन के उपर कटवती की गई ह तो पैसा अगर पैदा हो रहा है एकॉनमी में तो जा किस के पास रहा है यह बेरोजगारी क्यों बढ़ रही है किसानों की आमदनी क्यों नहीं दुगनी हो रही है MSP क्यों नहीं मिल रहा है और आप सब पतरकार साथ ही एक बात याद दिला दूँ लाडली का कितना परचार किये थे लाडला ने लाडली कहा है लाडली में पैसा मिलना बंद हो गया है MSP पे जो वादे किये गए थे वो वादा तो छोड़ दिजिए गुजरात के मुख मंत्री थे मोदी जी तो परदान मंत्री मनमोहन सिंग जी को चिठी लिख कर के कहा था कि MSP दुगनी कर दीजे अब तो मुहन सिंह जी प्रदान मंतरी है नहीं गुजरात के मुख मंतरी जी देश के प्रदान मंतरी बन गए है तो MSP क्यूं नहीं लागू कर दे रहे हैं उसको कानूनी दर्जा क्यूं नहीं दे दे रहे है इसीलिए जो है किसान अंधोलन कर रहे हैं नौजवानों की हालवाद देख लिजिये कि देश के किसी ना किसी कोने में भरती समय से हो एकजाम टाइम पे लिया जाए प्रस्ण पत्र लीक ना हो देश के किसी ना किसी कोने में जो है नौजबान और बिद्यार्थी आंदोलन कर रहे होते हैं। GDP पढ़ा है बहुत बढ़िया लेकिन बेरोजगारी नहीं बढ़नी चाहिए। तरह अच्छी बात नहीं है किसी को भी हिंसा नहीं करनी चाहिए। देश में कानून विवस्था है जैसा कि पिताजी जो है ग्री मंतरी है तो लॉइन ओर है यह तो कहीं भी हिंसा क्यूं हो कि हिंसा होने की ज़रत क्या है। इसमें कौन सी नहीं बात है मैडम कि उन्होंने चुनावी सबाव शुरू कर दी वो चुनावी मोड पर ही रहते हैं। अब की बार चार सो पार अगर हो जाता तो एन केन परकारेंड किसी को भी आपको मालूम है बीजेपी ने आज किसको उरिशा में जोइन कराया है। एक बीजेडी का MLA जो भाजपा कार्करताओं के ऊपर गाड़ी चड़ा दिया। एक तो मुझे नहीं मालूम कि आजकल के नेताओं को गाड़ी चड़ाने का क्या सोख है। वो टेनी जी का बेटा किसानों पर गाड़ी चड़ा दिया था। तो ये बीजेडी का जो नेता ह है वो बीजेपी के कार्यकरताओं पर प्रदान मंत्री जी चुनावी सभाओं में जा करके कहते हैं भाजपा कार्यकरताओं की पार्टी है उनके कार्यकरता के ऊपर जो गाड़ी चढ़ा दिया उसको ज्वाइन करा लिया है क्यूं 400 पार को लेकर के इतना कौन्फिडेंट होते तो किसी भी अस्तर पर जा करके समझाता करते अभी आपने देखा कि बिहार में जो है नितीश कुमार को लेकर के क्या-क्या बोलते थे और अभी जो है सब एकदम सब बढ़िया एकदम स्वीट स्वीट सा हो गया है तो मुझे नह आप लोग विपक्ष में हैं आपकी CEC कब होगी इसको लेके कोई क्लारिटी नहीं है अलायन्स TMC के साथ वेस्ट बेंक और में होगा नहीं होगा इसका जिन्टा है आपको हमारी बड़ा अच्छा लगा सुन करके कितनी चिंता करते हैं आप हमारी बहुत बहुत अच्छा बहुत ही गंभीर और संबेदंसील विषय पर है चुनाव सीट नंबर के लिए प्रेस कांफरेंस नहीं रखा गया है नंबर मैंने आपको बताया 20 भारतिय लोग रूस में फसे हुए हैं बंधक बनाये हुए हैं वे 400 छोड़ करके 20 नंबर याद रखिए इसलिए नहीं जवाब नहीं देने आता है जवाब दे सकते हैं लिए विषय कुछ और है ठीक है कनहिया जी कनहिया जी यह बताइए कि आपने का कि अमेरिका में भारतिय चात्रों का मडर भी हुआ है संदिक्त परिस्थितियों में मौत भी हुए है यह जितने भी हाल के महीनों में मडर य लड़ेंगे अप यह विषय आज का नहीं है प्रिसवारता का पहला सवाल जो आपने पूछा है कि भारतिये नौजवानों और विद्यार्थियों के साथ आए दिन कोई न कोई घटनाएं होती रहती है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि साजिस है लेकिन एक चिंता जनक और गं समझ में आती है मैं बार बार के तो मैं बिहार से हूँ और जो है जब हम लोग महारास जाते थे तो हमारे साथ भी जो है कई बार इसी घटनाएं घटी ऐसी घटनाएं क्यों घटती है ऐसी घटनाएं तब घटती है जब बिहार में रोजगार नहीं है और हमको मजबूरी मे बाहर जाना पड़ता है, वैसे ही भारत में अगर रोजगार की इस्थिती होती है, तो भारते नोजवानों को बाहर नहीं जाना पड़ता है, पहली बात तो ये, दूसरी बात जब हम कहीं जाते हैं, तो आउटसाइडर्स को लेकर के एक इन सिकुरिटी होती है, सभाविक तो इस तरह से जो है, आइडिन्टीटी के आधार पे पुलराइजेशन होता है, धुर्वी करण होता है, और नफरत फैलाई जाती है, और नफरत का सिकार जो है, वो लोग होते हैं, मैं ये ने कह रहा हूँ कि भारत के सरकार की साजीस है, लेकिन ये परिस्थिती है, इस प प्रिजन नहीं है, दोनों की जोग्रफी अलग है, परिस्थिती अलग है, बस हमने समझने के लिए दारने, फिलाल तो नहीं, फिलाल तो हम रूस की बात कर रहे हैं, सरकार से तो हम यहीं मांग कर रहे हैं, कि आप यहीं रोजगार की विवस्था कीजिए, भारतिये नौजवानों को किसी भी परिस्थिती में वार जोन में जाकर के काम करना पड़े, दहां मिसाइल चल रही है, गोलियां चल रही है, लोग मारे जा रहे हैं, चाहें इस वादा याद दिला रहे हैं, कि आपने तो कहा था, कि दो करोर नौकरी देंगे हर साल, तो दस साल आप पूरा होने को हैं, इस हिसाब से आप बीस करोर नौकरी पैदा करतें, बीस करोर आप नौकरी पैदा कर देतें, तो क्यों बाहर जाता कोई, किसी को अच्छा लगता है कि गोलियां चल रही हो और वहाँ पे जो है हम गार्डेन साफ कर रहे हैं या सरक साफ कर रहे हैं यह अच्छा तो लगता नहीं है तो हम सरकार से यह मांग कर रहे हैं कि देश के नौजवानों के भविस्थ के साथ खेलना बंद कीजिए और युवाओं के लिए जो यह मिर्त काल चल रहा है उस मिर्त काल को बंद करके ही सही माइन में अमरित काल शुरू किया जा सकता है